दोस्तों, घर को संभालना और घर का जो मैनेजमेंट होता है वो एक कला होती है। इसको सीखने के लिए आपको छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना होता है और आज की भागती दौड़ती ज़िंदगी में हमें कुछ ऐसे एफर्ट्स लगाने होंगे जिससे हमारे काम है बहुत ही आसान हो सकें। तो आपकी इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आज बहुत ही गजब की tips and hacks लेके आई जो आपको काफ़ी पसंद आएंगे, उम्मीद करती हूँ। अच्छा लगे वीडियो तो थोड़ा सा भी तो, तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। तो मेरी फर्स्ट टिप है कढ़ी को लेके। कढ़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, अक्सर सबको पसंद होती है, लेकिन आज इस ट्रिक्स में बताऊंगी आपके साथ इस तरीके से बनाओगे ना तो जहां आपके घर में फैमिली मेम्बर्स एक कटोरी खाते हैं ना, वो दो कटोरी खाएंगे। बहुत ही गजब की टेस्टी बनेगी, यमी बनेगी और दिखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी जो कढ़ी है। तो इसके लिए आपको कढ़ी मैंने कुछ नहीं डाला, इसमें सिर्फ हींग और जीरे का तड़का लगाया है। तेल में बनाते हैं हम कढ़ी, क्योंकि तेल का टेस्ट या तो तेल में या घी में ही चीज़ें छौंकें। रिफाइंड का आप कम से कम इस्तेमाल करें, बहुत ही ज़्यादा हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा मतलब नुकसान करता है जो रिफाइंड है। तो मैंने तेल में छौंका है हींग और जीरा लगा के। अब जब साइड से घी सा निकलने लगी ना, कढ़ाई किनारों से चिकनी हो जाएगी, तब आप तक आपको कढ़ी को उबालना है। तो मेरी कढ़ी उधर खदक रही है, मैंने इधर चढ़ा दिया है तड़का, इसमें घी डाला है मैंने। घी में, देसी घी में छौंकेंगे तो सब्जी का टेस्ट है ना कढ़ी का मतलब दोगुना हो जाएगा। तो इसके लिए मैंने ये लिया है, लहसुन है, प्याज है, हरी मिर्च है, मेथी, जीरा और ये तेज़पत्ता। तो सबसे पहले हम मेथी और जीरा डालेंगे, दोनों ही हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे करते हैं। कढ़ी थोड़ी भारी होती है ना पचने में, लेकिन इन चीज़ों से हमारी जो कढ़ी है वो आसान रहेगी, टेस्टी भी बनेगी और हेल्दी भी रहेगी पेट के लिए भी। तो इसके लिए मैंने जो सारी चीज़ें थी, लहसुन, प्याज, तेज़पत्ता, हरी मिर्च और जीरा और मेथी सारी डाल दी है। ऊपर से कश्मीरी मिर्च डाल देंगे, जिससे इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा आएगा। इसके बाद मैंने धनिया पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर डाला है और नमक डाल दिया है। उसमें मैंने कुछ नहीं डाला था, सिर्फ हींग जीरे का तड़का लगाया था। और सारी चीज़ों को डार्क ब्राउन होने तक भूनना है। उसके बाद हम कढ़ी में ऊपर से डाल देंगे और बस इसके लिए ज़्यादा नहीं, बस आधा मिनट उबालनी है। उसके बाद आपको गैस बंद कर देनी। इस तरीके से बनाना, जहाँ आपके बच्चे बड़े एक कटोरी खाते हैं ना, दो कटोरी खाएंगे और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा गजब का होगा। नेक्स्ट आइडिया मेरा भिंडी को लेके। भिंडी हम लाते हैं ना अक्सर, तो कई बार ऐसा होता है पकी निकल जाती हैं, कड़ी हो जाती हैं, निकलती हैं, तो उनका पता नहीं चलता कि भिंडी हम किस तरीके से ख़रीदें कि वो एकदम से कच्ची होती है ना, छोटी छोटी कच्ची भिंडी होती है, उसकी स्वाद ही अलग होता है भिंडी का। और जो ज़रा सी भी थोड़ा पुरानी हो जाए, बासी हो जाए, टाइट आ जाए, पकी हुई आए, तो उसका बुना तो बनती है और खाने में भी अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरीके से आप है ना, जैसे मैं दिखा रही हूँ, इस तरीके से आपको भिंडी को पीछे से तोड़ के देखना है। अगर वो आसानी से भिंडी टूट जाती है तो इसका मतलब है जो भिंडी आपकी एकदम से ताज़ी है, कच्ची है, इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर भिंडी नहीं टूटती है तो इसका मतलब वो पकी हुई है, उस भिंडी को आपको नहीं खरीदना है। भिंडी पीछे से तोड़नी है, आसानी से टूटती है तो भिंडी अच्छी है, नहीं तो आपकी भिंडी है बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। तो इस ट्रिक से आप है ना भिंडी चेक कर सकते हैं कि कौन सी भिंडी हमारे लाने लायक है और कौन सी नहीं। I hope आपको ट्रिक अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करना। अगर वीडियो पसंद आता है और कमेंट में ज़रूर बताना कि आप मेरा वीडियो दुनिया के किस गांव और शहर से देख रहे हो, ताकि मैं आपको thanks कर सकूं और एक प्यारा सा कमेंट करना। नेक्स्ट आइडिया हम देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है हमारा प्याज को लेके प्याज बहुत ही ज़्यादा महँगा है, सब्जियाँ तो है ही बहुत महँगी आज के टाइम में, खासकर मानसून में अब तो बहुत ही ज़्यादा महँगी है प्याज है जो। तो इसको अगर हम लाते ही हैं एक किलो, दो किलो, पाँच किलो, तो देखा होगा अक्सर कि जो प्याज लाते हैं तो कई बार ऊपर से बिल्कुल अच्छी दिख रही होती है, लेकिन अंदर से बहुत ही ज़्यादा ख़राब निकलती है, पिलपिली सी होती है, पानी सा भरा होता है, ख़राब सड़ी हुई निकलती है, जो उसे हमें फेंकनी पड़ती है। और इतना महँगा सब्जी आए उसे फेंके तो बहुत ही ज़्यादा दुख लगता है। तो आप आगे से जब प्याज खरीदो ना तो इस तरीके से देखना जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको, दोनों साइड फिंगर रखनी है, ठीक है। होप करती हूँ आपको समझ में आ रहा है। दोनों साइड आपको फिंगर रखनी है, उसे प्रेस करके देखना, दबाना है हल्का सा। अगर प्याज है टाइट है, दब नहीं रही है तो इसका मतलब प्याज आपकी बिल्कुल अच्छी है, अंदर से सही निकलेगी। अगर प्याज दब रही है, लूज है, तो इसका मतलब प्याज अंदर से ख़राब है, उस प्याज को बिल्कुल भी नहीं लेना है, ठीक है। और एक ट्रिक ये है कि प्याज हम लाते हैं तो इस जो पॉलीथीन होती है ना प्लास्टिक वाली, इसमें आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है। इसमें सब्जी हमारी कोई भी हो, आलू हो, प्याज हो, बहुत ही जल्दी ख़राब होती है प्लास्टिक, और हार्मफुल भी बहुत ज़्यादा है। तो आपको प्याज रखनी है ऐसे खुले में, फर्श पर डाल दें नीचे, एक कोना कर लें कोई भी सब्जी रखने के लिए, आलू और प्याज, या फिर कोई जिसमें एयर जा सके ऐसी बास्केट हो उसमें रखें, पेपर या न्यूज़पेपर के ऊपर रखें, या इस तरीके से रखेंगे खुला तो आपकी प्याज लंबा चलेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, सड़ेगी नहीं। इस ट्रिक को आप इस्तेमाल करके देना, बहुत ही गजब की है। नेक्स्ट आइडिया मेरा टमाटर को लेकर, टमाटर हम लेके आते हैं, बहुत ही जल्दी है ना वो पिलपिला सा हो जाता है, दबने लगता है, सड़ जाता है, जो कि हमें फेंकना ही पड़ता है। और सब्जियों को हम फेंकें क्यों, अगर छोटी छोटी ट्रिक लगा करके हमारी चीज़ें, हमारा सामान बच सकता है, हम बचत हो सकती है, हमारी चीज़ें अच्छे से रह सकती हैं। तो इसके लिए करना क्या है आपको, टमाटर आपका लंबा चले, बिल्कुल भी ख़राब ना हो, एक भी टमाटर हमें वेस्ट नहीं करना है। तो इसके लिए करना क्या है, छोटा सा काम, आपको डाल देना है पानी। टमाटर जो भी टमाटर लाए हैं या एक दो दिन हो गए उनको लगे अब ख़राब होने वाले हैं, तो उसके बाद में टमाटर लाए तो उसके बाद इसमें एक गिलास पानी डाल दें, इसमें थोड़ा सा डाल दें हल्दी पाउडर, ठीक है। हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं डालना, वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर डाला, वन फोर्थ स्पून मैंने इसमें नमक डाला है। दोनों को अच्छे से मिक्स करके छोड़ देना है इस तरीके से पाँच से सात मिनट के लिए। देखेंगे जो भी टमाटर आपका दबने लगा है ना, बासी सा हो गया, मुरझाया सा हो गया, लूज हो गया, वो बिल्कुल भी मतलब ताज़ी फ्रेश सा आपका टमाटर हो जाएगा। इस तरीके से इस ट्रिक से आप करेंगे तो बस पाँच से सात मिनट आपको छोड़ना है और आपका टमाटर एकदम से फ्रेश हो जाएगा, ताज़ी हो जाएगा और आप अच्छे से इस्तेमाल उसे कर सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल है ये आइडिया, आप इस्तेमाल करके देखना, अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। नेक्स्ट आइडिया है मेरा लहसुन को लेकर। लहसुन मतलब बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है और सबसे ज़्यादा टाइम ना लहसुन छीलने में लगता है। खाना बनाने में इतनी देर नहीं लगती इतनी लहसुन में लगती है। और लहसुन छीलते हैं ना तो है नेल्स में दर्द होने लगता है, फिंगर में दर्द होने लगता है। और बहुत से लेडीज़ को ना तो नेल्स बढ़ाने का भी शौक होता है और लहसुन उनकी सारी रेड मार देता है, नेल्स है जो हमारे ख़राब करता है। तो इसके लिए आप छोटा सा जुगाड़ आज के मैं ट्रिक बताऊंगी आपको, इस तरीके से आप करेंगे ना तो आप लहसुन आसानी से छील पाएंगे, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो इस तरीके से आपको छलनी लेनी है, ठीक है। और आपको कलियां हैं वो लहसुन की पहले अलग करनी है, एक साथ सारी कलियों को अलग कर लेना है जो आपको छीलना है। फिर आपको है ना, क्योंकि जहाँ माउथ पार्ट होता है ना इसका, जो लहसुन की कली का जो ऊपर होता है ना, यही सबसे ज़्यादा सख्त होता है। अगर ये घिस जाएगा ना, मतलब ये हट जाए तो छिलका बहुत ही आसानी से उतर पाएगा। मतलब यूजफुल है ये ट्रिक, आप करके देखना। तो आपको कलियाँ सारी रख कर लेनी है, फिर एक साथ आपको है ना जैसे घिस लेना है, जैसे मैं दिखा रही हूँ इस तरीके हल्का हल्का रब करेंगे ना एक दो बार, तो ऊपर का जो है उसका माउथ पार्ट वो घिस जाएगा और वो ऊपर से जो सख्त है वो हट जाएगा। तो फिर आसानी से बहुत ही ईजी तरीके से आप है ना छिलका आसानी से उतर जाएगा। तो एक साथ ऐसे अलग अलग क्यों करें, एक साथ पहले सारी कलियाँ अलग कर लें, फिर एक साथ उनको ऐसे ऐसे आगे आगे से घिस के रख लें और फिर आसानी से ज़रा सा हाथ लगाएंगे फटाक से आपकी जो लहसुन का छिलका है उतर जाएगा। तो आप इसे एक साथ स्टोर कर सकते हैं, कांच की बोतल में लें, कांच की बोतल में भर के आप फ्रिज में रख दो टाइट ढक्कन करके, उसकी खुशबू ना तो उसकी खुशबू निकलेगी और ना ही फ्रिज में कोई बदबू होगी उसकी। अगर इस तरीके की छलनी नहीं है तो आपके पास कोई बात नहीं, छोटी छलनी हो ना चाय छानने वाली वो भी ले सकते हैं, नहीं है तो ग्रेटर तो होता ही है हर घर में, ग्रेटर पे भी यही ट्रिक करनी है आपको, कली लेनी है, इस तरीके से घिसनी है, एक साथ सारी कलियां घिस लें और फिर उनका छिलका उतारें। बड़ी आसानी से लगता है लेकिन है इजी तरीका है, बस एक साथ घिस लो और फिर एक साथ फटाक से आप छिलका उतर जाएगा। तो इससे हमारे क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम है लहसुन और प्याज के पेस्ट में लगता है और वो बना हुआ रखा हो ना तो खाना बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है। तो छोटी छोटी ट्रिक लगा के, जुगाड़ लगा करके हम अपने काम को, रूटीन के काम को बेहद आसान बना सकते हैं। तो I hope, उम्मीद करती हूँ आपको ट्रिक पसंद आई होगी। अच्छी आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक पसंद आई मेरी कमेंट में ज़रूर बताना, और मेरा वीडियो दुनिया के किस गांव शहर से देख रहे हो ये भी मेरे साथ ज़रूर से करना। मिलती हूँ अगले वीडियो में नेक्स्ट डे नेक्स्ट दिन, तब तक के लिए राधे राधे, थैंक्स।